हेलो फ्रेंड्स मैं अंजना मित्तल आज आपके लिए एक ये प्यारा सा गर्ल्स गाउन लेकर आई हूँ ये देखिए मैंने ये एक पाँच साल की लड़की के लिए बनाया है ये पूरा मैंने लेडिस गाउन की तरह तयार किया है फ्रंट और बैक दोनों सेम बनाये ये देखिए नीचे मैंने इसमें घेर बनाया है नीचे से ये शुरू होगा और इसमें फंदे कम होते जाएंगे ये नीचे स्कर्ट की तरह और फिर ये मैंने उपर चोली की तरह बनाया है पूरा गाउने बहुत सुन्दर लगता है अब ये कैसे बनेगा चलिए हम ये स्टार्ट करते हैं यह देखिए यह जो हमारा गाउन है वो हमारा नीचे से स्टार्ट होएगा यहां से यहां मैंने यह गाउन जो है यह मैंने पाच साल के बच्चे के लिए बनाया है पाच या छे साल के बच्चे को इसमें यहां पर मैंने यहां यहां पर मैंने इसमें 135 फंदे डाले हैं 135 आग तो यहाँ पर मैंने 135 फंदे डाले हैं, फिर मैंने ये 8, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 20 सलाई का मैंने बॉर्डर बनाया है, जिसमें हमें कोई फंदा घटाना या बढ़ाना नहीं है, फिर बॉर्डर के बाद से मैंने हर तीसरी सलाई में, यहाँ पर जैसे हम स्कर्ट में घटाते है एक-एक फंदा हर तीसरी सलाई में, मतलब जैसे अगर हमने इस सलाई में फंदा घटाया है, सीधी सलाई में एक फंदा जाते समय घटाएंगे, एक फिर उल्टी शुरू करते समय घटाएंगे, फिर जो दूसरी सीधी सलाई आएगी, उसमें फंदा नहीं घटाएंगे, फ हमारे यह देखो 5-6 साल के बच्चे के लिए मेरे पास यहां पर 80 फंदे मैंने रखे हैं और यह पूरा जो टोप है पूरे पूरे गाउन की लेंथ मैंने 28 इंच की है 20 तो उससे आधा जितनी हाप बच्चे की पूरी लेंथ को मीजर कर सकते हैं उसके किसी कपड़े से मीजर कर सकते हैं तो उसका फिर जो हाफ होता है पूरी लेंथ का जो हाफ होगा मतलब जैसे मेरा 28 इंच का गाउन है तो मैं 14 इंच की सकर्ट बनाऊँगी यह देखो 14 इंच तक मेरे को फंदे घटानी है ये देखिए मैंने 14 इंच के सकर्ट तयार किया है ये देखो ये हमारी यहां से यहां तक ही हमारी सकर्ट तयार हो गया है 14 इंच के ठीक है उसके बाद हमें ये बिलकुल सीधा बुनना है यहां हमने कोई भी फंदा नहीं घटाया है और ये हमने फिर इसमें यहां पर यहां यह मैंने यह मैंने फिर आठ हिंच के चोली तयार किये हैं और सिक्स हिंच के हमने इसमें मुढ्धे बनाई हैं फिर यहां मैंने आठ हिंच के चोली बनाने की बाद यहां मैंने इसमें तीर दो एक यह मुढ्धो की घटाई की है यह से ही इधर किय और साथ साथ फंदो की मैंने ये बटन पट्टी बनाई है गले की घटाई मैंने इसमें हुड बनाया है आपको पता है मैं पहले भी एक वीडियो में दिखा चुकी हूँ हुड बनाना अगर आपको बिल्कुल नहीं आता तो आप मैं उसका लिंक डाल दूंगी आप उसमें से हुड बनाना सीख सकते है वैसे मैं बता रही हूँ कि जब हमारे ये चार इंच के चार इंच के जब हमारे मुढ़े बन जाएंगे ये वाले मुढ़े चार इंच के हो जाएंगे तब हमें यहां फंदो की घटाई करनी है शुरू में हमें यहां पर दस फंदे इस पीस में और दस फंदे हमें इस पीस में घटानी है, दोनों साइट दस दस घटानी है, फिर जितने भी फंदे हैं वो हमें दो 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 करके घटानी है, shoulder पर मैंने इसमें यहांपर 22 फंदे रखे हैं और 22 फंदे मैंने इधर रखे हैं बाकी फंदे हम 2-2 करके घटा देते हैं 2-2-2 बाकी हम plane कर लेते हैं back में मैंने कोई गला नहीं घटाया फिर मैंने यहांपर यह 80 फंदे उठाकर गला बना लिया है क्योंकि इसमें बड़ा गला बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता है गल्स के और जब मैंने फिर ये हुड बनाया है ये हुड मैंने गला हमारा असी फंदे का है बट हुड हमारा एक सो पाँच फंदे का है तो मैंने यहाँ पर फंदे हुड बनाते समय मैंने हुड मैंने अलग से बनाया है तब ही यह बुनाई ऐसे आ रही है और फिर मैंने इसको यहाँ पर स्टिच कर दिया है यह हुड मैंने यहाँ से बनाया है अगर आप यहीं से बनाकर लगाना है ये तब भी आप 105 फंदो का पहले हुट बनाएंगे फिर इस में यहाँ पर स्टेच कर देंगे अब स्लीव्स का देखते हैं ये देखें स्लीव्स में में यहाँ पर 40 फंदे डाले हैं 40 फंदे और 40 फंदे डालने की बाद मैंने पहले 10 सलाई का बॉर्डर है और फिर मैंने यहां पर हर पाचवी सलाई में एक एक फंदा बढ़ा दिया है उपर तक मैंने यहां पर यहां मैंने 75 फंदे किये हैं और इसमें मैंने जो यह डिजाइन डाला है यह डिजाइन मैंने केवल एक सेंटर में दो डिजाइन डाली है यह एक और एक दो यहां क्रोशिय की लेस बना दी है यह हमारा डिजाइन है यह देखे इसकी लेंद हमने 14 इंच की यह स्लीव की लेंद आप चाहें तो इसको बड़ा-चोटा अपनी स्वीधा की अनुसार कर सकते हैं अब मैं इस डिजाईन की बात करते हैं, यह देखिए, साइड में यहाँ पर इसको स्टिच किया है, और बाद में इसमें भी मैंने यह वाली क्रोशे की एक लेस बना दे दी है, क्रोशे की लेस ओप्शनल है, आप चाहें तो बनाएं, और चाहें तो ना बनाएं, यह इसमें जो हमने डिजाइन डाला है, ये डिजाइन, ये देखिए, डिजाइन बहुत प्यारा है, आप चाहें तो ये डिजाइन पूरे स्वेटर में डाल सकते हैं, पूरे गाउन में, और चाहें तो केवल नीचे बॉर्डर बना सकते हैं, ठीक हैं, अब ये डिजाइन कितने फंदो का है और इसके सेंटर में चार फंदे हैं ये वाले जब आप डिजाइन शुरू करेंगे तो बीच में हमें दस दस फंदों का गैप रखना है ये हमारा दस फंदों का गैप है डिजाइन बनाते समय ये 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 दस फंदों का गैप है और बीच में हमारी दस सलाई ही प्ले रही हो ये देखिए आप इसका स्क्रीन शोट लेकर ये ग्राफ बना कर ये डिजाइन बना सकते हैं ये देखिए आप इसका स्क्रीन शोट ले लीजिएगा और बड़ा एजली आप ये वाला डिजाइन तयार कर सकते हैं ये देखो मैंने पहले नीचे जो हमने ये डिजाइन बार दिजाइन बिजाइन की पिला है पुठी हैं फूरी देडी स्केजाविया सिर्टक्रट कैसि उपर यह से लग्यंता है यह जही क्यों लेकिन उपर का पार्ट बनाया चोली वाला पार्ट की बना है अगर आ scratch पिलिए किला है आप ये डिजाइन हम कैसे बनाएंगे चलिए मैं आपको बना देके दिखा देती हूँ पूरा डिजाइन बनाना समभव नहीं है इसलिए मैंने ये तयार कर लिया है अब मैं आपको ये बनाना बताऑंगे उसको देखे कैसे बनेगा ये देखो जो फंदे घटेंगे वो कैसे घटेंगे वो मैं आपको बता रही हूँ ये देखे इस सलाई में हम यहाँ पर हम शुरू में दो का एक फंदा बनाएंगे ऐसे ये देखे अब हम सबसे पहले डिजाइन स्टार्ट कर रहे हैं ये मैंने यहाँ दो का एक किया तीन फंदे बने अब हम यहाँ पर पहले दो फंदे भाइट बनेंगे एक पिंक फिर से दो भाइट अब हम इसके बीच में दस फंदे पिंक बुनेंगे ये देखिए बीच में हमने टैन फंदे पिंक किये हैं फिर से दो भाइट एक पिंक दो भाइट और बीच में हम दस दस फंदे प्लेन रहेंगे हमारे अब हमारी उल्टी सलाई आ गई है, इसमें भी हम यहाँ पर ऐसे दो का एक करेंगे, यह हमने दो का एक किया और यह हम ऐसे, यह यहाँ आ गए, जो हमारे दो वाइट थे हम एक इधर से वाइट को पिंक बनाएंगे, एक, दो, तीन, अब एक पिंक बनाएंगे, फिर से तीन वाइट, एक, दो, दोनों यह वाइट पे वाइट और एक एक्स्ट्रा, यह, अब हम यहाँ पर आठ फंदे बीच के पिंक बनाएंगे, जो हमारे दस थे अब वो आठ हो जाएंगे, यह दीखिए, अब मैं यहाँ पर फिर से हमने वाइट बनाएंगे, एक, दो, तीन, फिर से एक पिंक, और फिर से तीन वाइट, एक, दो, तीन, अब यह दो पिंक बनाएंगे, अब हम सीधी सलाई पे आगए हैं, छें सलाई की बनाई हैं हमारी, तीसरी सलाई आगई है, इस सलाई में हम कोई फंदा नही घट आएंगे, यहां हम ये एक फंदा हम इधर से एक्स्ट्रा लेंगे ये वाले फिर से एक दो तीन तीन पिंक हो गए तीन वाइट हो गए अब तीन पिंक बनाएंगे एक दो तीन फिर से तीन वाइट एक दो तीन सुरी मैंने गलत कर दिया ये देखी, यहां हमने 3 पिंक वाइट किये है अब हम इस वाइट के उपर एक पिंक किया जो ये हमारा सेंटर का पिंक फंदा था इसको हम वाइट बनाएंगे अब इस वाइट को हम फिर से पिंक बनाएंगे और अब हम यहाँ पर 3 वाइट बनाएंगे एक दो तीन अब हम 6 फंदे पिंक बनाएंगे यह हमारे आप 6 हो जाएंगे एक दो तीन चार पाँच और एक छेन यहां हम फिर से इसको वाइट एक, दो, तीन वाइट, एक पिंक, ये पिंक वाला वाइट, वाइट वाला पिंक और फिर से हमारे तीन वाइट बनेंगे, एक, दो, तीन और ये फंदे हमारे ऐसे ये रहेंगे अब हमारी उल्टी सलाई आ गई है इसमें भी कोई फंदा नहीं घटेगा यहाँ पर हम ये वाले एक दो दो फंदे बुनेंगे तीन की जगा क्योंकि एक एक्स्ट्रा रोकना है आपके पास जितने भी फंदे हो उनमें से वाइट के बराबर वाला एक रोक लेना है यहाँ से हम ये वाला पिंक वाला एक दो ये तीन भाइट अब हम भाइट को पिंक बनाएंगे एक और अब हम सेंटर में तीन भाइट बनाएंगे ये वाली सेंटर के एक दो और एक इसके बराबर वाला तीन फिर से एक पिंक अब तीन वाइट एक, दो, ती ऐसे हैं अब हमारे बीच में चार फंदे हो जाएंगे एक, दो, तीन और एक, चार लास्ट में क्योंकि इन में जो गैप आ रहा है ये वाला चार का गैप है अब हम तीन वाइट बनाएंगे एक, दो, तीन एक पिंक बनाएंगे तीन वाइट एक, दो, तीन फिर से एक पिंक और तीन वाइट बनाएंगे एक, दो, तीन इधर हमारे फंदे कम रह गए हैं क्योंकि मेरे छोटा सा सेंपल ही है लेकिन आपको जब बुनाई शुरू करते हैं तो इस से पहले दस फंदे आपको रख लेने हैं ताकि ये हमारी घटाई पूरी होती जाए अब हमें पिछली सीधी सलाई में हमने फंदा नहीं घटाया था लेकिन इस सलाई में हम यहाँ पर फंदा घटाएंगे ये मैंने दो का एक कर लिया अब हम ये वाले हमारे सारे फंदे पिंक होने हैं ये पिंक हो गया ये भी हमारा पिंक रहेगा ये भी पिंक रहेगा अब जो बीच के तीन फंदे हैं केवल हमारे ये तीनों वाइट बुने जाएंगे एक दो तीन केवल ये तीन फंदे बुने जाएंगे और एक दो तीन चार ये चार ये और चार ये ये बारा फंदे हमारे यहां से यहां तक पिंक बुने जाएंगे ये मैं पिंक बुन लेती हूं बारा फंदे एक, दो, तीन, चार, पाँच अगर आपको ये ऐसे डबल धागा लेने में दिक्कत होती है तो आप छोटे-छोटे उनके टुकड़े भी लगा सकते हैं पीसीज करके ये देखिए, ये हमने बारा फंदे पिंक बना लिये हैं अब हम अपने ये तीन फंदे सेंटर वाले भाइट बनाएंगे, ऐसे और ये फंदे हम फिर से पिंक बना देंगे एक, ये सारे हमारे फिर से पिंक हो जाएंगे मतलब हमारे जो सेंटर में होंगे, वो तीन फंदे किवल भाइट होएंगे और ये बारा फंदे हमारे पिंक वाले बाकी फंदे बारा पिंक हो जाएंगे अब हमें हमने उधर फंदा घटाया था तो हम इधर भी घटाएंगे ऐसे एक बार हम फंदा घटाएंगे और एक बार नहीं घटाएंगे जब हमारे फंदे पूरे हो जाएंगे चोली जितने तब हमें कोई फंदा नहीं घटाना है ये देखिए अब हम ये जो हमारे तीन फंदे थे इसमें से ये वाला फंदा हम पिंक बुनेंगे ये वाइट बुनेंगे और ये हमारे बारा की जगे इस बार चोदा फंदे पिंक हो जाएंगे ये मैं चोदा फंदे पिंक बुन लेती हूँ ये देखिए मैंने 14 फंदे पिंक बुन लिये हैं अब हम एक फंदा वाइट बुनेंगे और ये सारे फंदे हमारे पिंक हो जाएंगे ऐसे हमारा ये 6 सलाई में डिजाइन कंप्लीट हो गया है ये देखो और अब हमें 10 सलाई ये देखिए ये हमारा डिजाइन बन गया है और अब हमें 10 सलाई बिलकुल प्लेन बनानी है सेंट बीच में इस तरह इस तरह से आप ये डिजाइन बड़े आसानी से और बड़ा इ and share जरूर कीजिएगा एक बार फिर से मैं इसका ग्राफ दिखा देती हूँ आप इसका ग्राफ देख लीजिएगा ये देखो ये आप ग्राफ से बड़ा इजली इसका स्क्रीन शोट लेकर ये डिजाइन तयार कर सकते हैं थेंक यू है वर नाइस दे